Hi फ्रेंड्स, आपका मेरे चैनल Technical MK Dear में स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप अपने Scholarship का जो हार्ड कॉपी है उसे आप कैसे डाउनलोड कर सकते हैं, उसे आप कैसे प्रिंट कर सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो में आपको पूरा डिटेल में बताऊंगा कि किस तरह से आप अपनी हार्ड कॉपी को निकाल सकते हैं और उसे आप अपने कॉलेज में ले जा करके जमा कर देते हैं। जो भी जो हार्ड कॉपी निकलती है उसे कॉलेज में जमा करना होता है। तो हार्ड कॉपी कैसे निकालना है इस वीडियो में आपको पूरा डिटेल में बताऊँगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले फ्रेंड आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, अगर video pasand aaye तो प्लीज लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा। तो फ्रेंड चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड अपने Scholarship का हार्ड कॉपी निकालने के लिए सबसे पहले आपको अपने MOBILE या LAPTOP का कोई सा भी ब्राउजर ओपन करके और यहाँ पर scholarship dot U P dot G O V dot in इस वेबसाइट पे आ जाना होगा। इसका लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उस पर क्लिक करके सीधे आप इस पोर्टल पे आ जाएंगे। यहाँ पे आने के बाद स्टूडेंट स्टूडेंट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं फ्रेश लॉगिन। अगर आपने नौवीं का किया है तो प्री मैट्रिक स्टूडेंट लॉगिन पर क्लिक कर दीजिएगा। अगर आप इंटरमीडिएट मतलब ग्यारहवीं का किए हैं तो इंटरमीडिएट स्टूडेंट लॉगिन पर क्लिक कर दीजिएगा। अगर आप रिन्यूअल किए हैं तो रिन्यूअल लॉगिन पे क्लिक करके अगर आप दसवीं का किए हैं तो इस पर क्लिक कीजिएगा। और अगर आप ट्वेल्थ का किए हैं मतलब बारहवीं का किए हैं तो इंटरमीडिएट स्टूडेंट लॉगिन पर क्लिक कर दीजिएगा। तो यहाँ पर मैं ग्यारहवीं का किया हूँ तो फ्रेश लॉगिन पर क्लिक करके प्री मैट्रिक यहाँ पे लिखा है और इंटरमीडिएट, तो इंटरमीडिएट वाले पर मैं क्लिक कर दे रहा हूँ। तो यहाँ पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे सबसे पहले लॉगिन हो जाना होगा। लॉगिन होने के लिए आपको यहाँ पे रजिस्ट्रेशन संख्या अपना डाल देना होगा, उसके बाद जन्म तिथि डाल देना होगा और जो आपका पासवर्ड है वो पासवर्ड यहाँ पे डाल करके कैप्चा डाल के सबमिट पर क्लिक कर देना होगा। तो यहाँ पे मैं सारी डिटेल भर के सबमिट पर क्लिक कर दे रहा हूँ। तो यहाँ पर भी देख सकते हैं सब कुछ मैंने भर दिया और यहाँ पे देख सकते हैं सबमिट, सबमिट पर मैं क्लिक कर दे रहा हूँ। सबमिट पे क्लिक करते ही देख सकते हैं यहाँ पर सारे स्टेप हमारे कंप्लीट हो चुके हैं। और यहाँ पर जब हमने जांच के उपरांत आवेदन पत्र सबमिट पर, इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो फ्रेंड यहाँ पे ऊपर देख सकते हैं जांच के उपरांत आवेदन पत्र सबमिट करें, संस्था में जमा करने हेतु आवेदन पत्र का प्रिंट तीन दिन बाद अवश्य करें। तो यहाँ पर हमारा सब कुछ कंप्लीट हो चुका है और यहाँ पे ऑप्शन दे दिया है संस्था में जमा करने हेतु आवेदन प्रिंट करें, तो इस पर आपको क्लिक कर देना होगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं कुछ इस तरह का इंटरफेस यहाँ पे आ जाएगा। इसे आप प्रिंट करके आपको अपने कॉलेज में ले जा करके जमा कर देना होता है। तो देख सकते हैं प्रिंट this page, इस पर आप क्लिक करके आप इसे सेव भी कर सकते हैं और अगर आप प्रिंट करना चाहते हैं तो तुरंत ही आप प्रिंट इसे कर सकते हैं। तो फ्रेंड कुछ इस तरह से आप बहुत ही आसानी से अपने Scholarship का हार्ड कॉपी आप निकाल सकते हैं, इसे आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो फ्रेंड I hope कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आएगी तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा। तो फ्रेंड इस वीडियो में बस इतना, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।